इस वीडियो में हम देखेंगे हिंदी क्लास 10 महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की टेक्स्बुक लोग भारती का पहला चाप्टर आक्चली पोयम है भारत महिमा तो शुरू करते हैं इसके कवी है जैशंकर प्रसाद उनका परिच्चय यहां दिया गया है उनका जन्म हुआ था 1890 में वारानसी उत्तर प्रदेश में और उनकी मृत्ती हुई थी 1967 में तो ये भी वारानसी यूपी में हुई थी उनका परिचय दिया गया है जैशंकर प्रसाद जी चायवादी यूग के चार स्तम्भों में से एक थे उसका क्या मतलब है कि जैशंकर प्रसाद जी जो कवी थे वो चायवादी यूग आप बहु मुखी प्रतिभा के धनी है, मतलब के बहु मुखी का मतलब होता है, बहु मतलब काफी, एक वचन, बहु वचन, करते न, अनिक, तो बहु मुखी, मुख मतलब होता है, फेस, तो बहु मुखी का यहां मतलब है, मल्टी फेस, मतलब के भौत सारी फेस, मल्टी टालेंटेड अचलिए, बहु मुखी प्रतिभा, प्रतिभा मतलब टालेंट, तो बहु मुखी प्रतिभा मतलब मल्टी टालेंट सिक्त थे वो वह मुखी प्रधिभा के उस से वह मुखी नाटककार कताकार उपनियासकार टथा निबंधकार के रूप में आप प्रसिद हैं मतलब उन्मने सब क्या कभिता Лिखी है नाटकлом है कफा स्टोरे लिखी है नॉोवल उपनियास लिखा है निबंध एसेज लिखे है तो इसमें वो यह सब में वो प्रसिध मतलब फेमस है आपकी रचनाओं में सर्वत्र भारत के गौरवशाली अतीत एतिहासिक विरासत के दर्शन होते हैं मतलब उनकी जो रचना हैं उनकी जो कविता हैं उनकी ने जो प्रिपेर किया है मतलब के पुरे भारत की गौरवशाली अतीत मतलब जो हम अपने अतीत हमारे पास में जो हम प्रावली हमारा पास्त बताते जो हमारी हिस्ट्री बताते है एतिहासिक मतलब हमारा विरासत मिली हमको हमको उसका दर्शन होता है वो हमने दिखाई देता है इनकी रचनाओं में प्रस्तत कविता में कवी ने अपने देश के गौरवशाली अतीत का सजीव वर्नन किया है मतलब सजीव मतलब जीव जीवन वाला जीवन्त मतलब के लाइवली जो हमको आक्चुली लाइवली दिख रहा है ऐसा वर्नन मतलब के दिस्क्रिप्शन बयान किया है तो इस कविता में उन्होंने हमारे देश का जो हमारा पास्ट है जो हमारा वो पास्ट है जिसमें हम प्रा करने के लिए हमेशा ततपर रहना चाहिए मतलब कवी के अनुसार इसका इता मेर कभी कहते है कि हमें अपने देश पर गर्व करते हुए मतलब हमें अपने देश पर गर्व होना चाहिए और उसकी प्रति उसकी तरफ उसके उसकी और प्रति अपना सर्वस्व सर्वस्व मतलब सब कुछ, तब कुछ नियुजावर करने के लिए हमें हमेशा, तत्पर मतलब तयार, ready, रहना चाहिए, अब हम देखेंगे कवीता, यह देखें, यहां पर हमारी कवीता शुरू होती है, आपको बिल्कुल फिकर करने के ज़रूरत नहीं है, आपके सारे सब्जेक्स के सारे च आपको अगर सिफ explanations की ज़रूरत है, तो हमारे stimulus course कोर्स जोईन कर सकते हैं, अगर आपको सिफ specific subject में help की ज़रूरत है, तो हमारी specific subject join कर सकते हैं, सिफ आप science कर सकते हैं, जिसमें science and science to दोनों cover होगा, second course है booster course, जिसमें आपको complete coverage मिलेगा, क्योंकि सिर्फ explanations सुननना, सिफ doubt clearance करन या टेक्स्बूक के question and answers आपको हम वीडियो पर बता दे। उससे आपकी तयारी पूरी नहीं होती। आपको test देना बहुत ज़रूरी है। हिमाले के आंगन में उसे किर्णो का दे उफार। उशा ने हस अभिनंदन किया और पहनाया हीरक हार। अटूरी हमाले के आंगन में हमारे परवत है नौर्थ में उत्तर दिशा में जो हमारे परवत है। हमें किर्णो के उफार मिलता है। माौंटिं के थूंधिक उसकी किटने पड़ती है। किर्णय के पढ़ती है। तो हिमाले के आंगन में उसे किर्नो का दे उखार, मतलब ये गिफ्ट हमें मिल रहा है, भारत वर्ष को मिल रहा है, उशा ने हस अभिनंदन किया, उशा मतलब के सवेरा, सन्राइस, तो जब ये किरन आती है, सन्राइस होता है, तो सन्राइस मतलब हसी, हस के हमको अभिनंदन क हार दलिट को और पहनाया ही राक हार देश क्यों कईर को मसा औरौछ छली हो जातीन अधित अधिक्ति ही यह तो हमारे देश को ऐसे है ज़े जा रहा है जगे हम लगे जगान विश्व श09 मतलब भी मतलब होजर है यह जगना ऊध्याना यह을 का हमालिक आलज का जो हमें जागरन हुआ हमें जो इंशेंट पास में जो हमारे पास जो लोग थे जैसे हरपा civilization वगेरा है तो वो टाइम पे लोग इतने अडवांस थे उस ताइम के हिसाफ से cities थी हमारे हाँ पे BC 3000 BC में हरपा एंजोदारों इंडस वैली हमारे पास इतना नौलेज था हमारे फेमस एस्ट्रोनमर्स वगेरा है जो हमारे पास्ट में इतने सारे फेमस लोग है उन्होंने इतनी सारी जो discoveries की inventions की even zero was invented in India mathematics में astronomy में हम काफी ओस्ट थे तो यह का जा रहा है कि हम जगे और लगे जगाने विश्व तो हम जगे हमारे बाद हमने विश्व को भी जगाया हम ने यह ग्यान का प्रकाश सबी जगए फेलाया लोग मतलब के जो यह 그럼ते rapid तो व्योम आकाश पम मतलब के अंधेरा तो जो आकाश का अंधेरा था पूरा पूरा वो पुझ था पूरा आकाश का अंधेरा था वह तब नश्ट तो जब हमने प्रकाश पहलाया आलोग पहलाया तब ये पूरा आकाश का अंधेरा जो पूरा है वह नश्ट हुआ अखिल मत मतलब संपूर्ण एंटायर तो यहां पर आपको हिंदी मेनिंग में पता होने चाहिए समानाक्ति शब्स के लिए इसलिए हर वर्ड का हिंदी मेनिंग दिया है आलोक मतलब प्रकाश, व्योम मतलब आकाश, तम मतलब अंधेरा, पुंज का मतलब था समुह, अखिल मतलब एंट शोक, अशोक मतलब के शोक बगेर, शोक रहित, मतलब बिना उदासी के, free of sadness, तो हमने जब प्रकाश वैलाया, जब हमने नौलेज का प्रकाश वैलाया, तो पूरी संसूर्टी जो है, वो खुश हो गई, अशोक हो गई, मतलब के दुख से मुक्त हो गई, फिर अगला है, फ निर्मल, साफ, clean, pure, तो निर्मल, वानी, वानी का मतलब होता है, आवाज, वाज, तो निर्मल, वानी, विमल, वानी किसकी है, clean, pure, वानी, आवाज किसकी है, जिनके हाथ में वीना है, ने वीना ली, उनके हाथ में वीना, जो musical instrument होता है, वो उनके हाथ में है, कमल, कोमल, कर म लचा मतलब हता है हाथ, कर मतलब हाथ है तो मतलब उनके हाथ में विरणा है कैसे सपरीठ से प्रीट मतलब प्यार प्रीच मतलब अच्छा पुरा प्यार से भरा ऐसे तो प्रेम के साथ उन्होंने अपने हाथ में विरणा ली है और कमल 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 मतलब voltage lotus flower कोमल मतलब मुलायम, soft, तो soft कोमल के उपर उनका विराजमान होता है, आप अगर किसकी बात हो दिये, वीना किसके हाथ में होती है, सरस्वती जी के हाथ में, सरस्वती देवी, तो उनके हाथ में जो वीना होती है, अब सरस्वती जी है, goddess of knowledge, तो हम उसी की बात कर रहे है, कि वर्ष ने अंधकार जो दुनिया भर में फैला हुआ था, उसको मिटाया, knowledge, वो पुरे दुनिया में फैलाया, प्रकाश हमने दुनिया में फैलाया, तो सरस्वती जी जो है, वो यहां पे हमारे देश में जो माना जाते है, goddess of knowledge, उनकी बात की जारी है, तो यह देखे, आप तो यह goddess of knowledge, सरस्वती देगी, तो वीना लिया, उन्होंने हाथ में मतलब होगाएगी, तो सरस्वती जी जो है, उनकी विमलवाणी है, मतलब के और आवाज में वो वीना लेके होगाएगी, goddess of knowledge, तो सप्त स्वर, सप्त स्वर मतलब साथ सुर, सारे गम पधनी, तो यह सप्त सप्त स्वर, सप्त सिंधु में उठे, सप्त सिंधु मतलब सिंधु नदी, जिसको हम English में Indas River कहते हैं, तो Indas River, सप्त सिंधु मतलब 7 rivers, मतलब इक है, Indas और उसकी 6 tributaries की बात की जा जा लिए, जो 6 नदी उसमें मिलती है, तो आज अगर हम देखेंगे Indas River और उसके Jiritty Tributaries इसका map देखेंगे तो हमको पाँच ही मिलेगी, मतलब टोटल छे है, इंदस और उसकी पाँच रिबुटी इस, जो छटी रिवर है, वो है रिवर सरस्वती, जो आज वो ड्राइप हो गई है, तो वो अच्छली सरस्वती नदी जो है, वो अब उस कॉम में प्रेजेंट लेक सब्सवती पूरे यह एडिया में उठेंगे, पूरे रिजन में पूरा यह जो इंडस सिविलाइजेशन था, जो आर्यन का सिविलाइजेशन था, इसी रिजन में था, तो वो सब्सिंदू में यह उठें, छिडा तब मधूर साम संगी, मतलब जब यह सवर उखेंगे तो आजूरवेद रराथरवगे, तो साम up gast. जो था वो सुर में, जो है पुरे सब उसके hymns जो कि इस जो मोली फ़ी वो सुर में थी तो वो साम संगीत की बात परी साम संगीत की बात जिए, समवेद के संगीत की बात परतेंगे तो सब्स्वर सब्सिंदू में उठें चिडा तब मधुर साम समझें, तो आप सब्त सिंधु भी मैं आपको दिखा देती हूं, यह देखिए, यह सरस्वति रिवर का है, यहाँ पे, आप देख सकते हैं, इंडास रिवर, जिसे सिंधु का आ जाता है, तो सिंधु की छे पाँच ट्रिब्यूटरीज है, जेलम, चेनाब, ब्राभी, बियास, और सतलज, सतलज यह छे रिवर्स तो है, लेकिन आज यह जो सतलज है, यह सतलज ऐसे हैं जूड़ जाती है, पहले यह नदी जो थी यहाँ पे, यह सिंधु, सरस्वति नदी थी, तो यह सरस्वति नदी अब नहीं है, पूरा रीजन ड्राइप हो गया ह जिसे सरस्वति नदी का सक्सेसर माना जाते है, कि आज जो हमाय सामने नदी जो सरस्वति नदी से मेल जोल में है, उसी एरिया में वो घंगन नदी है, यह रीजन पुरा ड्राइप है, तो यह गंगा यमुना इस तरह है, तो इंड़स वाली जो इविलाइजेशन था, थे popular flavors, religious books are these, वेदारES, फिर आगे है, विजय केवल लोहे की नहीं, हना की रही धरापर धूम, विजय मतलब , मतलब के success होना, जीतना. जीत केवल लोहे की नहीं. मतलब लोहा मतलब आयन. या लोहे का मतलब कया में बताएजा रहाए है? अत्यार, weapons, ion weapons. तो जीत सिर्फ लोहे की नहीं होई, सिर्फ हमने आयन weapon से लड़ाई करके जंग जीत के हमने जीत नहीं हासिल की, धर्म की रही धरा पर धूम, धर्म, रिलीजन से, धरा मतलब धर्ती, और धर्म की रही धूम, हमने धर्म का धूम मचाया धर्ती पे, भिक्षू होकर रहते समराथ, भिक्षू मतलब बेगर, भिकारी, तो भिकारी होकर रहते समराथ, ज वो अपना पुरा राजगदि छोड़ कर वो भिक्षू की लाइफ जी रहे थे यहाँ पर किसकी बात हो रही है यह सिद्धार्त की बात हो रही है सिद्धार्त जिन्हें हम जानते हैं अज बुद्धा लॉड बुद्धा तो वो एक्चुली राजा थे प्रिंस थे पर उन्होंने अपना महल छोड़ दिया और धर्म को समझने के लिए भगवान को ढूमने के लिए उन्होंने भिख्शु का आतार लिया और उनको एनलाइटनमेंट हुआ बोधी त्रिके नीचे जो फेमस है निर्वाना मिला उनको लिए उनकी बात हो लिए तो यहां हमारे देश में यह एक्जाम्पल से भिक्षु होकर रहते संघ्वाक दरया दिकलाएगे घर भ्यम सुगह ữी महमत गोरी जो थे वह उन्होंने भारत में जो ग्सम्राइब से ने ठीरि ऌक उतस्वाल southeastी थी फिर्टल से ऐ divinis ओ्प गाँप्रिन फिर्विरा चहुं के आर्मी उनकी और फिर्ट्विरा चाहन के आर्मी ने हरा दिया था पर फिर बहुंत मैं फिर दाफो गट्रायम letting गोरी को दिया दया का दान, चीन को मिली धर्म की दृष्टी, तो चीन में भी हमने धर्म फैलाया है घान दिया वहां ही थे थे, बुद्धा, और तरस द्रिज़न सुनाया यहां पर्याह, अएंपरर अशो library आ भी major role play था, उनों ने अपने बेटे बेटी को भी अलग-अलग countries में भेजा धर्म फैलाने के लिए, बुद्तिस धर्म फैलाने के लिए, तो यह है, चीन को मिली धर्म की दुरुष्टि, मिला था स्वन भूमी को रत्न, मतलब स्वन भूमी, स्वन मतलब के गोल्ड, गोल्डन लैंड, तो सोने की धर्टी, तो यह उनको भी मिला रत्न, रत्न मतलब की प्रेश स्टोन, मनी, तो यह उनको रत्न मिला मतलब जो मैंने बात था, कि एमपरर अशोका ने अपने बच्चों को भेजा धर्म फैलाने के लिए, तो यह देखिए, बुद्धिजम जो है, वो सेंट्रल एशिया, चाइना, जापान, साउथी सेशा में फैला, तो के एमपरर अशोका ने अपने बेटे महेंद्र और बेटी संगह मित्रक को श्री लंका भी भेजा था, तो यह यहां पे उसी की बात की जारी है, कि मिला था स्वन भूनी को रत्न, उनको भी हमने रत्न दिया, मनी दिया, प्रेश स्टोन दिया, मतलब हमने धर्म के रूप में उन्हें यह तोहत पा दिया, शील की सिहल को भी सुष्टी, शील मतलब मतलब सिहल, जो श्री लंका है, तो शेर उसका लायन जो है, उसका सिंबल भी है, श्री लंका, तो श्री लंका को सिहल का आ जाता है, यह देश का नाम है, चीन, सिहल यह तो शील की सिहल को भी दृष्टी मतलब सिहल जो श्रिलंका को है उसको भी हमने नम्रता, शील मतलब नम्रता, मोडेस्टी, शील की सिहल को भी सृष्टी दी, सृष्टी मतलब प्रकृति, नेचर, उसको भी हमने शील नेचर दिया, मतलब मोडेस्टी का नेचर दिया, हमने उ किसी का हमने छीना नहीं, प्रकृति का रहा पालना यहीं, मतलब हम किसी का हमने कभी छीना नहीं है, प्रकृति मतलब निसर्ग, नेचर का हमेशा यहां ही पे पालन रहा है, मतलब पालना, मतलब आप जूला भी समझ सकते हो, क्रेडल, मतलब उनकी जो बस्ती रहना है, हमारा जन्म ही यहीं हुआ है हमारी जन्म भूमियम कहीं से आय नहीं है यह हमारा देश है चरित थे पूत भुजा में शक्ति चरित मतलब चरित्र क्यारेक्टर जो था वो संतान जो थे उनके पूत जो पूत मतलब संतान, बच्चे, चिल्रन, तो चरित थे पूत, जो हमारे जो पूरवज है, उनके बच्चे चरित थे, भुजा, भुजा मतलब आम्स, बाहा, बाहा में शक्ती थी, उनके आम्स में शक्ती थी, चरित्र जो था, वो पूरा नम्रता, नम्रता रही सदा संपन, तो इनका चरुत्रा अच्छा था बच्चों का शक्तिशाली थे और सदा नर्ण थे नम्रटा मतलब मॉडेस्ट सदा संपन रहे कम्पलीट रहे उससे तो यह किसकी बात हो थी आर्यन संतान की बात हो थी तो आर्यत संतान जो हमारे भीह पूरवज्यों थे वो आरिय संतान थे तो वो जो बच्चे थे चरित थे पूत उनके बच्चे चरित मतलब चरित्र उनका अच्छा था भुजा में आंस में शक्ति थी शक्ति शाली भी थे और हमेशा नर्व रहे नम्रता में रहे रुदय के गारव में था गर्व मतलब दिल मतलब को देख नसके वेपन मतलब हम किसी को विपन मतलब कहरीब न dirdhan pour तो eu किई को विपन नहीं देख सके तो यह हमारा चो है पूर्वा जैसे थे उनका चरित्रеци000 चिकरप होते वे भी वह नम्रता में रहते थे और घर्व था हमें कि ghar Basil जो हमारे संचे में था डान संचे मात्लब के collection संघ संग्रब हमारे संचे में था दान, अति थी थे सदा हमारे देव, मतला हम हमारा जो भी कलेक्शिन था हम उसमें से हमेशा दान करते रहते हैं, हम किसी को विपन नहीं देख सकते, गरीब नहीं देख सकते, और हम हमेशा दान करने में मानते हैं, अति थी जो हमारे गेस्ट, वो अति थी थे हमारे सद छेसे बारट वगुष में था कॉसल समतों छेंग लिए उसका हम एJackya हमेड के मरत कर फृफफफ लिएकर यहां भारत वर्श में कुछ वाही ने सतं हमेड द करेंगे, वैसे हम में हमारे मैंस्कु Nepoji तरफ मालना हमेड the government मतलब जो वचन जो प्रॉमिस की हमने वह हमेशा हमने उसको सत्य किया हमने उसको निभाया वचन में सत्य रुदे में तेज रुदे हमारा जो है रौशनी से भराओ रुदे में तेज प्रतिग्या में रहती थी टेव मतलब के प्रतिग्या मतलब प्रतिग्या मतलब प्रतिग वही है रक्त, अब ये तो हमारे पूरवज के हम बात कर रहे हैं, लेकिन अब हमारी बात करें तो वही है रक्त, रक्त मतलब खून, ब्लड, तो अभी भी हमारे जो रगों में खून पह रहा है, वही रक्त है, उनी का खून है हमारे पूरवजों का, वही है रक्त, वही है दे और वैसी शक्ति, ताकत, वही है शक्ति, वही हम दिव्य आर्य संतान, मतलब वही है हम भी आर्य संतान ही है, हमारे पूरवज भी आर्य संतान थे हैं, और हम भी आर्य संतान हैं, दिव्य मतलब पवित्र, डिवाईन, तो हम भी वही दिव्य पवित्र, आर्य संतान हैं, जिये तो सदा इसी के लिए, मतलब हम जिये तो हमेशा, सदा इसी के लिए जिये, देश के लिए जिये, यही अभिमान रहे यह हर्ष, मतलब यही हमको अभिमान रहे, यही हमारी प्राइड रहे, और यही हर्ष, यही हमारी खुशी रहे, हर्ष, मतलब happiness, आनद, निचावर कर दे हम सर्वस्व मतलब हम अपना सब कुर्बान कर दे कि सर्वस्व मतलब संपूनता सब कुछ everything निचावर कर दे हमारा प्यारा भारतवर्ष किसके लिए हमारे प्यारे भारतवर्ष के देश के लिए तो यह पूरी पोयम है तो यहां पर हमारी पोयम खतम होती है यह देश प्रेम से भरी एक पोयम है कविता है, और आगे जो है शब्द संसार भी हम देख लेते हैं, जो हमने इस पोयम में किये उपहार वर्डाया, तो यह इसका मतलब होता है भेंट, उपहार, तो यह यहां पे उसका लिंग लिखा है, यह उपहार शब्द जो है वो पुल जैसे स्त्रीलिंग के लिए देखे स्त्रीलिंग लिखा है, तो संसृती स्त्रीलिंग है, पेव स्त्रीलिंग है, बाकी जो है वो पुलिंग है, और फिर उसके बाद लिखा है कि यह क्या है, यह संग्या है, तो यह संग्या के बारे में लिखा है कि यह सारे संग्या वर्ड्स ह यह विषेषण है, तो यहां पर विषेषण रिख था, विषेषण के लिए pullings तŴर होगा संगया होती, उसके लिए उसके लिए हम pullings त्री vixē चुमें लिंग नहीं होता, तो यह विषेषण में लिंग sonra संगया के लिंग होता है, तो यह विषेषण है लेकिन इनका origin Sanskrit language में है और यह Hindi word है तो ऐसे करके यहां पर जो है हर एक शब्द का हमें उसकी link पता चलती है और तुसरा है वो संगया है कि विशेशन है तो उसका शब्द भेट पता चलेगा कौन सा शब्द है यह और तीसरा है यहां पर जो ब्रैकेट में उस शब्द का origin कौन सी भाषा में उसकी origin है फिर एक मुहावरा दिया गया है यह सब हम देख चुके उभार का मतलब होता है भेट हीरक हार मतलब हीरों का हार आलोक मतलब प्रकाश व्योम व्योम तम तो वह हमने अल्री देखा आकाश तम मतलब अंधेरा संसुती मतलब संसार विपिन का मतलब होता है निर्धन किसी को मतोरल विपन का मतलब होता है निर्धन और तेव , आदत हत्टीया में रहती तेव और मुहावरा जो एक है इस पोयम में वह है निछावर करना, निछावर करना मतलब अर्पन करना, समर्पित करना, मतलब सब कुछ दे देना, तरन क्याग देना. तो यहां पे हमारी ये कवीता पूरी होती है, इसके बाद जो स्वाग है वह अलग वीडियो में देखेंगे. Thank you.